तो की हाले में प्यार दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और घर पे पढ़ाई का मजा भी ले रहे होंगे तो लेते रहेएगा ध्यान दीजेगा जो आज की टॉपिक है हमारी उसे पढ़ने से पहले इतना जान लीजे कि अब तक हमने पिछे जो चार पॉल्यूसन पढ़ लिया है उनमें से उनही के पूछने के सबसे ज़्यादा चांसेज हैं ये पॉल्यूसन सायद नहीं आए या इसमें से कुछ सौर् पॉल्यूसन पढ़े हैं उनमें से पूछने के चांसेज ज़्यादा हैं बाकी आप इसे भी पढ़ेंगे क्योंकि कोई भी पॉल्यूसन इतना लायक नहीं है कि आप उसे भूल जाए या उसे बहुत ज़्यादा आपको याद करने में मेहनत लगे बस आप उसके बारे में जानते रहेंगे तो paper में अगर question आ गया तो पूरी की पूरी guarantee है कि आप खाली छोड़ कर नहीं आएंगे तो आएए आज की वीडियो की बात करते हैं आज की वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं radioactive pollution यानि कि सिंपल सी बात है अगर atmosphere में अचानक से ठीक है जिस स्थान पे radioactive elements नहीं पाए जाते हैं उस स्थान पर भी अचानक से वहाँ पे radioactive elements की मात्रा में वृध्धी हो जाए यानि कि ग्रोथ हो जाए बस वही आपका क्या कहलाएगा radioactive pollution या ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर atmosphere में radioactive elements की उपस्थिती हो जाए प्रजेंस हो जाए वही आपका कहलाएगा radioactive दूसरी बात ये pollution काफी हानिकारक होता है क्योंकि इसके बहुत ही जो कहते हैं बहुत ही विपरीत प्रभाव देखने को मिलते हैं विनासकारी प्रभाव देखने को मिलते हैं example के तोर पे cancer क्या है इनकी वज़ा से कुछ raise बाहर निकलती है कुछ विकिरड बाहर निकलती है और वो विकिरड हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है जैसे आपका alpha raise हो गया gamma raise हो गया बीटा raise हो गया ये alpha किरने गा effect अच्छा नहीं होता है दूसरी बात अगर radioactive जो element है जो particle है जो substance है अगर वो मिटी में भी मिल जाते हैं तो उस मिटी में जितने भी काम के पोसक elements हैं तत्व हैं उनको बिल्कुल नश्ट कर देते हैं और भूमी को धीरे-धीरे यानि की land को धीरे-धीरे बंजर बना देते ह हैं यानि की बिना काम का अब उस जगह पर कुछ नहीं होगा तो इस तरीके से यह बहुत ही खराब है और अगर उस land में उस भूमी में अगर आप कोई करते हैं तो उन चीलों में भी उन क्रॉप्स में भी इनकी मात्रा पहुँच जाती है और इस तरीके से हम में भी कहीं न कहीं इनकी मातरा धीरे-धीरे पहुच जाती है तो आप समझ रहे हैं क्या होता है तो इसके बहुत सारे विनासकारी प्रभाव है बाकी ये create कैसे होता है यानि की पैदा कैसे होता है तो आएए देखते हैं कि क्या है इसके sources क्या reason है जिसकी वज़े से आपका radioactive pollution फैलता है या किस reason से फैलता है तो आएए देखिए सबसे पहला reason तो यही है कि आपका जो nuclear energy जहां पर generate होती है यानि कि जहां पर आपकी nuclear energy पैदा होती है अगर वहीं पर कोई accident हो जाए तो जाइड सी बात है अगर मान लिजे आपके घर का जो gas है उसको बाहर रख लिजे आपके घर में नहीं फूटेगा ठीक है घर के बाहर रख लिजे किन ही कारणों से अगर वो gas फूट जाता है वो gas फट जाता है तो जो उसमें gas है वो बाहर निकलेगी ठीक है उसमें से radioactive elements भी बाहर निकलेंगे और atmosphere को polluted करेंगे और साथी साथ जो आपकी rays है जो आपकी विकिरण है अलफा गामा भीटा वो भी बाहर निकलेंगी और जब बाहर निकलेंगी तो हमारे ये जो atmosphere है जो हमारा वातवर्ड है इसको polluted करेंगी तो बस यही हो जाएगा आपका radioactive pollution अब रही बात इसके उपर काम चल रहा है कि ऐसा कुछ ना हो लेकिन आए दिन कुछ न कुछ ऐसे मामले देखने को मिल जाते हैं जैसे अभी जल्द में एक मामला हुआ था जहां पर ये घटना हो गई थी जिसकी वज़े से बहुत से लोगों की मौत भी हुई थी और जो उनके आसपास का area है वो भी प्रभावित हुआ था ध्यान दीजेगा ये इतना simple element नहीं है जो इनसे raise निकलती है न उनका प्रभाव आपका समझ लिजे genetically भी पड़ता है यानि कि आपकी पीडी पर तो असर दिखेगा ही दिखेगा आने वाली पीडियों पर भी असर दिखेगा वो जो आपको याद है जो परमाडुबम से हमला हुआ था जापान के नागासाकी में वहाँ पे ये हाल था कि कितने सालों के बाद तक भी उसके फरक दिखते रह रहे थे जो भी वहाँ पे बच्चे पैदा हो रहे थे उनमें कुछ न कुछ कमिया रह रही थी सोच लेजे इतने सालों के बाद भी तो ये उसी की एक रीजन है तो इस विशह पे काफे दिन से हमारी सरकार से बाच्चे चल रहे है जल्दी कुछ निसकर्स निकालते हैं आप लोग भी चाहें तो अपने सुझाव दे सकते हैं कुछ बड़ी बात नहीं है चलिए आईए हम अपने दूसरी टॉपिक को देखते हैं तो बहुत ही सिंपल सी बात है कि अगर हम नुकलियर वेपन्स का यूज करते हैं तो उससे भी बड़ी मात्रा में आपका रेडियो एक्टिव पोडियूशन फैलता है सिंपल सी बात है अगर हम परमाडू मिसाइल का यूज करेंगे परमाडू बमो का यूज करेंगे जैसा कि सेकेंड वर्ल्ड वर में किया गया था और वहाँ पर हमने उसके यूज को करके किस तरीके का वो एट्मोस्वेर यानि कि वातावरड के उपर एफेक्ट डालता है प्रभाव डालता है वो हमने देख लिया है खास कर कह सकते हैं कि और गैनिजम के उपर भी एक बहुत ही विसेज तरीके का फरक डालता है अगर आप लोग को पता होगा कि जब 1945 में आपके हिरोसिमा के नागासाकी में जब यह हमला हुआ था तो उसकी वज़ा से बहुत सारी मतलब फिजिकली तो जो प्राबलम होती ही होती है mentally भी प्राबलम होई और genetically भी यानि कि उस पीड़ी में तो जो उसकी वज़ा से उस क्या सकते हैं उस nuclear विस्फोर्ट की वज़ा से जो problem दिखी वो तो दिखी ही उसके आने वाली कई पीडियों तक उसकी असर बनी रही और आज भी वहाँ पे पूरी तरीके से अभी भी कुछ इलाकों में वहाँ पे उनके फरक देखे जाते हैं जहाँ पे आपके radioactive elements की मातला बहुत जादा है आज भी वहाँ पे ऐसे cases देखे जाते हैं वो मतलब जो भी आपके बच्चे जर्म लेते हैं वो पूरी तरीके से सही नहीं होते हैं आप इसके बारे में थोड़ा मुड़ा जानते भी होंगे नहीं जानते होंगे तो आप नेट पर सर्च करके आप इसके डिटेल ले सकते हैं और इनकी वज़ह से यापके radioactive एक्टिव एलिमेंट्स की बज़े से पांग के सहरों में सबसे अधिक मात्रा में कैंसर के मामले देखने को मिलते हैं बाकी अन्य अदेसों के अलावा या बाकी अन्य सहर के अलावा जापान के उस सहर में हिरोसीमा और नागा साकी में सबसे अधिक मात्रा में कैंसर के पेसें या अंदाजा या ये कह सकते हैं कि उस हमले का और इस कैंसर से बड़ा लेना देना है इसी वज़े से आपके जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं वो आपके कैंसर में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं और जो उनसे कहीं न कहीं रेज निकलती हैं विकिरर निकलती हैं यानि कि अलफा गामा बीटा वो भी आपके कैंसर में बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं उसको प्रोड्यूस करने में या उसको पैदा करने में तो ये कुछ रीजन थे कि अगर हम नुकलियर वेपन का यूज करते हैं तो उनसे भी किस तरीके से माफ किजएगा आपके रेडियो एक्टी पोल्यूसन होते हैं ठीक है अब आपका जो थर्ड रीजन है वो थर्ड रीजन है आपका माइनिंग यानि कि खुदाई करना यानि कि अगर हम किसी खनिज पदार्थ की प्राप्ती के लिए बहुत जादा डीप बहुत जादा डीप जाकर खुदाई करते हैं माइनिंग करते हैं तो उसकी वज़से भी आपका रेडियो एक्टी पोल्यूसन होता है बात समझें आप यानि कि किसी चीज की प्राप्ती के लिए कोई भी मालिज ये कोई खनिज आयसक हो गया उसके लिए आप एक लिमिट से जादा अंदर जाते जा रहे हैं और डीप जाते जा रहे हैं इस तरीके से भी आपका रेडियो एक्टी पोल्यूसन होता है जैसे एक्जामपल के तोर पे आपका रेडियम हो गया यूरेनियम हो गया ये प्राकरतिक रूप से आपके atmosphere में पाए जाते हैं और सामान रूप से आपके ये radio धर्मी यानि की radioactive elements होते हैं एक चीज़ मैं आपको यह आपके जानकारी के लिए बता देता हूँ radioactive elements ना बहुत आपको समझ लिए इसके अंदर high potential होती है इसके अंदर बहुत जादा उर्जा होती है और ये उर्जा जिस वज़र से होती है वो आपके विकिरण है यानि की raise की वज़र से इन आपके elements के अंदर इन raise की वज़र से इनकी जो potential है इनमें जो energy है वो बहुत बड़ी मात्रा में होती है ठीक है आप बात समझने कुछिस करिएगा इन रेज की यानि की अलफा गामा बीटा ये जो रेज हैं ये रेज की वज़े से इनके अंदर बहुत ही हाई पोटेंसियल में एनरजी होती है ठीक इसी वज़े से ये काफी जब इनका ब्लास होती है तो इस तरीके से माइनिंग के जरिये भी आपका रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन होता है आपका इन्वार्मेंट पॉल्यूटेट होता है अब बात करते हैं कि क्या इफेक्ट पड़ते हैं इस रेडियो एक्टिव पॉल्यूशन के तो आईए उन्हें देखते है अगर effect की बात की जाए तो सबसे पहला effect ही यही है कि इसकी वज़े से बहुत सारे अलग-अलग प्रकार की disease create होती है यानि कि different type की disease create होती है और इसका एक सबसे बढ़िया कह लीजिए या खराब कह लीजिए example है cancer यह आपके बहुत हद तक आपके raise की वज़े से कीरड की वज़े से यह बिमारी आप कह सकते हैं कि यह बिमारी कुछी सालों में कुछी वर्सों में develop हुई है और अब इस हद तक develop हो गई है कि यह आपके देश की तो छोड़ी है यह अब globally problem हो गई है अब इस हद तक यह विक्सित हो चुका है कि सभी देशों के लिए एक बहुत बड़ा खत्रा बन चुका है और एक तरीके से यह बिना इलाज वाली बिमारी है टाइम से ज़रा सा भी लेट हुआ तो समझ लीज़े आपका काम खतम ही है और उपर से इतना ज़्यादा कह सकते हैं मतलब मेहंगा इसका treatment है कि हर किसी के बस की बात भी नहीं है उपर से इसकी वज़र से आपका जो आपका और effect पड़ता है वो यह पड़ता है कि आपके मतलब time से पहले आप old age में चले जाते हैं आपके bleeding की problem हाती है मतलब कट जाए तो खुन बहता ही रहेगा बहता ही रहेगा जमेगा नहीं और आपके heart से संबंधित कारी संबंधित मतलब बहुत सारे समस्या देखने को मिल रही है दिल से संबंधित तो इन सभी disease के create होने का एक कारण आपका radioactive pollution भी माना जाता है आप बात करते हैं कि दूसरा क्या effect पड़ता है दूसरा effect बहुत ही महतवपूर है कहलेजे ये effect तो आपकी पीड़ी को भी डाक जाएगा यानि कि genetically क्या effect पड़ता है इसका उसे देखते हैं इसमें simple सी बात है जो भी आपकी raise हैं जो भी आपकी wicked हैं जो एक harmful raise हैं उनका प्रभाव आपके उपर तो पड़ता ही पड़ता है इसका प्रभाव आपके बच्चे में आपके होने वाले बच्चे में और उनकी भी generation में देखने को मिल जाएगा इस हद तक खराप्रभाव होता है और इसी का बहुत बड़ा example है आपका जापान का हिरोसुमा और नागा साकी जहांके आज के समय में भी इतने सालों के बाद 1945 में वो काम हुआ था आज भी वहां के कुछ इलाकों में जहां पे radioactive element की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है वह आज भी थोड़े जो बच्चे जन्म लेते हैं वो आपके कही न कहीं किसी न किसी तरीके से physically वो unfit होते हैं यह जो आपकी raise होती है यह आपके अंदर के DNA को प्रभाव डालती है आपके DNA को प्रभावित कर देंगी तो यही आपका क्या है यह आपका genetically एक substance है जो एक चीज को एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी में ले जाने का काम करता है अब उसी को यह प्रभावित करती है तो समझे तो अगर वो प्रभावित हो गई तो आपने आगे जो ट्रांसफर किया DNA वो भी प्रभावित है तो इस तरीके से इसी वज़ा यही reason है कि बहुत पीड़ी तक इस के लक्षड दिखते रहते हैं और उससे भी बड़ी बात यह है कि अगर एक बार यह आपकी बॉड़ी में पहुँच गया और उसके बाद यह एक्टिव रहता है तो फिर यह खतम नहीं होता है सबसे बड़ी बात यह इसकी एनरजी को डिस्ट्रॉइ नहीं किया जा सकता है एक बार अगर यह बॉड़ी में एक्टिव हो गया तो यह काफी टाइम तक एक्टिव रहा क्योंकि इसकी एनरजी को आप खतम कर ही नहीं सकते यह डिस्ट्रॉइ हो ही नहीं सकती और इसी तरीके से वो आपके अंदर बहुत सारी डिजीज को क्रियेट करना स्टार्ट कर द दिया ना तो यह तुरंत आपके हाथ के माध्यम से आपकी बॉड़ी में प्रवेस कर जाएगा समझ रहे हैं अगर आपने इसे अपने नंगे हाथों से चूदिया मतलब बिना किसी चीज को हाथ में लगाए आपने इसे ऐसे ही चूदिया तो यह ऐसे ही आपके हाथ में प् होता होगा तो आप सर्च करके देख सकते हैं यूटूब पे नेट पे आपके पड़ी हुई ये डिटेल अप पड़ सकते हैं अच्छा चलिए ठीक है एक बार को imagine करिए कि कोई एक pregnant lady है उसके अंदर किसी तरीके से अगर ये element पहुच गया ठीक है अब ये पहुच गया किसी भी तरीके से तो क्या होगा उसका effect इस हद तक दिख सकता है कि वो अंधा हो सकता है वो आपका गूंगा हो सकता है क्या पता उसके अंदर mentally कुछ defect हो जाए तो कुछ न कुछ आ उसके अंदर problem देखने को मिलेगी ही मिलेगी बात समझ रहे हैं इस हद तक ये खराब होता है अब तो मैं इसके बारे में सोचूंगा भी नहीं चलिए अब हम आते हैं कि ये मिट्टी को किस तरीके से खराब करता है यानि कि आपका radioactive element मिट्टी को स्वाइल को कैसे खराब करता है वो भी जान लीजे अब जाहिर सी बात है अगर आपके atmosphere में आपकी ये radioactive elements हैं या आपके rays हैं तो इसका effect आपके मिट्टी के ओपर भी पढ होंगे अब मिट्टी में जो बहुत सारे radioactive substance है वो क्या करते हैं वो मिट्टी में मिल जाते हैं और ये radioactive substance क्या करते हैं कि जो उस मिट्टी के अच्छे तत्व हैं जो उस मिट्टी के nutritious element हैं उनको मार देते हैं बहुत हराम खो रहे हैं मतलब बहुत हराम खो रहे हैं मिट्टी के अंदर जो भी कुछ nutritious element है substance है उनको ये मार देते हैं मार के मिट्टी को एकदम खराब कर देते हैं इस level का खराब कर देते हैं कि मिट्टी आपकी तरस्त हो जाती है कहती है आज से हम बंजर हो गए हैं आज से हम कोई भी फसल को पैदा नहीं करेंगे अच्छा तुम बहुत फोर्स कर रहे हो तुमारे लिए करेंगे लेकिन पहले इसको हटाओ इस radioactive elements को इस खेत में से एकदम हटाओ और आम ऐसा कुछ करेंगे नहीं तो देखिए अगर ऐसा खेत है जिस खेत में आपके radioactive elements बहुत बड़ी मात्रा में आपके present है ठीक है और अगर ऐसे खेत में अगर आप खेती करते हैं और जो उसमें फसल उगा रहे हैं उस फसल में भी आपके radioactive elements की मात्रा पहुँच जाती है और इस तरीके से जो खाएगा उसे उसके अंतर भी radioactive elements की मात्रा पहुझती है तो इस तरीके से आप बात समझ रहे हैं तो ये इस तरीके का जो आपका food होता है वो ना तो इंसानों के लिए अच्छा है और ना ही किसी जानवर के लिए तो आप बात समझ गए होंगी कि इस तरीके से भी आपका radioactive pollution फैलता है अब चलिए अब हम अंतिम प्रभाव पढ़ लेते हैं कि इसका क्या प्रभाव पढ़ता है तो आपकी कोसिकाओं के उपर भी इसका बड़ा फरक पढ़ता है जो आपके रेडियो धर्मी एलिमेंट्स होते हैं उनका प्रभाव आपकी कोसिकाओं के उपर भी पढ़ता है कोसि जिका को मार देती है और इसकी वज़ा से कभी-कभी इंसानों में इस reason की वज़ा से death भी हो जाती है वह जो raise नहीं होती है वही raise सारा काम कर रही है वही wikiler कर रही है वह आपकी body में जाये बिना ही आपको कर दे लिए जो लोग नहीं कहते हैं कि फोन से रेडिएसन निकलता है फोन को दूर रख कर सोना चाहिए तो ऐसे में क्या हो रहा है? उसमें से विक्रड़ निकलती है और वो विक्रड़ हमारे लिए हानिका रखती है उसी तरीके से इसमें से भी जो Reyes, Alpha, Gamma, Beta बहार निकलती है वो हमारे लिए बहूत हानिका रखोती है हमारे Cells के लिए भी जुमायें अंदर कोशिकाय होती है उनके लिए भी हानिका रखोती है और कभी-कभी इनके damage की वज़ा से इनसानों में मौत भी हो जाती है जनवरों में भी हो सकती है भाई साब हर कोई इनसान ही है सोरी-सोरी भावनाव में बह गयते हर कोई organism ही है हर कोई जीव ही है तो सब को जो भी जीव है उनके ये effect हो सकते है तो बस अब बात करेंगे किस तरीके से हम radioactive pollution को रोख सकते हैं कम कर सकते हैं तो आईए देखते हैं सबसे पहला काम तो यही करिए कि जो भी आपके radioactive wastage हैं उनको ऐसे ही तो आप कहीं भी fake नहीं सकते और नहीं इन्हें normally आप कहीं दफना कर रख सकते हैं तो आप यह सब काम तो इनके साथ करने सकते तो इनको कह सकते हैं collect करने के लिए इनको निप्टाने के लिए एक ढ़ंग का method बनाना चाहिए जिसके माध्यम से आप इन कचड़ों को इकठा करके कहीं पर रख सकतें ठीक है क्योंकि इसे ऐसे तो आप कुछ नहीं कर सकते या तो आप इनको फिर से एकठा करके इनको reuse करें क्योंकि इनको खतम नहीं किया जा सकता या आप बात समझे ये ये इतने simple नहीं है कि हाँ किसी कचड़े की तरद जमीन को खना उसमें गार दिया कहानी खतम नहीं आप इसे कुछ और सोचना पड़ेगी इसकी recycling करनी पड़ेगी तो ही ये कहीं न कहीं आपका ये problem थोड़ा solve होगा ऐसे तो नहीं हो सकता तो इसे एक बढ़िया से container में आपको collect करना चाहिए और फिर इस तरीके से इसका reuse करना चाहिए collect करके इसको reuse करना चाहिए मिला के कहने का sense ये है चलिए तो अब बात करते हैं दूसरे reason की जो भी हम परमाडू परिछड करते हैं जो भी हम ये सब बमवम फोड़ते हैं इसको एकदम बंद कर देना चाहिए ये बहुत विनासकारी है इससा बंद कर देना चाहिए और अगर करना चाहिए तो बहुत ध्यान से रिगिस्तान में बढ़ियां जगा पर करना चाहिए जिसकी वज़ा से कोई जीवन कम से कम प्रभावित ना हो बात समझ गए यानि कि इनसानों से दूर करना चाहिए तीसरी बात जो भी ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जहां पर आपके रेडियो एक्टिव सबस्तान्स होते हैं या पदार्थ होते हैं उन पर लेबल लगा देना चाहिए कि भईया यह बहुत ही खतरनाक चीज है छुए जिन और पता है आज की जनरेशन की खासित क्या है जो चीज मना करो वही करेंगे अई ना करें के हम कर आप हम आज कहीं ला हम कर आप हम कर आप तो भईया कर आप कहीं कि बता जो आपके पहले तहीं टच करेंगे आपके बाडी में इंटर कर जाएगा तब बहुत ही सोच विचार के टच करिएगा जीवन का अंतिन दिन कनवर्ट हो जाएगा किसी को छूना तो इसी लिए इस चीजों को ऐसे सबस्तांस को जिस भी कंटेनर में रखा जाना चाहिए उस पे बढ़ियां से लेबल, डेंजर, वेंजर इतना खतरनाक चितर बना देना चाहिए कि समझ में आ जाए कि खतरा है अब चलिए लास्ट पॉइंट सुनिए रिसाइकलिंग की ऐसी बढ़ियां टेक्निक की विक्सित की जानी चाहिए कि ताकि इसको रिसाइकल करके वापस से हम इसे रियक्टरों में यूज कर सकें ठीक है और इसके लिए अगर हमें बाहरी सोर्सेज की यानि की इंटरनेशनल अगर कुछ हिल्प लेनी पड़े तो लेनी चाहिए बेजी जग लेकिन प्रावलम का निप्टारा करना चाहिए आज के लिए विडियो पसंद आएगी तो लाइक से सब्सक्राइब कर दिएगा करते नहीं अच्छा नहीं लगता है उनको बहुत गुस्ता आता है ठीक है तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में टाटा बाई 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 इसे क्या होता है कि हमारा डेडिकेशन जाने लगता है एकदम खत्म हो गया